अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ सब लोग खुश होंगे, खैर से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो काफ़ी लोगों दिनों से लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी आपने अपना इंट्रो वीडियो नहीं बनाया, तो मैंने सोचा चले आज सबके लिए मैं अपना इंट्रो वीडियो बना लेती हूँ। काफ़ी दिन से मेरा प्लान हो रहा था पर मेरी थोड़ी सी आवाज़ ख़राब हो गई थी, तो मैंने सोचा जब थोड़ी आवाज़ सही हो जाती है, अभी थोड़ी बेहतर है, इतनी अच्छी नहीं हो पाई अभी, तो मैंने सोचा अब काफ़ी लेट हो रहा है, काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो मैंने सोचा चलें फाइनली मैं बना ही देती हूँ और चलें देखें। और काफ़ी मेन क्वेश्चन सबका यही है कि ये मेरा नाम क्या है, what is your name. काफ़ी कमेंट्स आते हैं मेरे लिए कि आप अपना नाम बताएं, आप अपना नाम बताएं। काफ़ी लोगों को मैंने बताया भी, तो तब भी लोग भूल जाते हैं, फिर से वही रिपीट। तो मैंने सोचा चले कि मैं इंट्रो वीडियो अपनी बना करके रख देती हूँ ताकि आप लोग भी अब बाद में भी उसको देखते रहें और फिर जो मेरे लिए भी बेहतर पड़ेगा कि आप मेरा इंट्रो वीडियो चेक कर लें। और कुछ लोगों का होता है कि आप किधर से हो, इवन कि इंडियन मॉम मेरा टाइटल मेरा आईडी का है, नेम है, तब भी लोग कंफ्यूज होते रहते हैं आप किधर से हो, कंट्री और फिर स्टेट्स और सिटी सबको जानना है, मेरे फैमिली किधर है, मेरे पेरेंट्स किधर है और मेरे हस्बैंड कौन सी जॉब करते हैं, और काफ़ी इस तरह से रिलेटेड बहुत सी चीज़ें। तो चलें आज मैं आप सबको अपना इंट्रो देती हूँ और मेरा नाम, मैं किधर किस सिटी से हूँ, मेरे हस्बैंड की क्या जॉब करते हैं, मेरी एजुकेशन क्या है और मेरी फैमिली में कितने लोग हैं। तो चलें आज मैं आपको सभी बताती हूँ। और आपने अपने चैनल को शुरुआत कैसे की, कैसे आपने अपना चैनल बनाना <laughs> शुरू किया, किस तरह से, सारे सवालों के जवाब आज मैं आप सबको दूंगी। तो चलें और स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले तो मैं बिलोंग करती हूँ इंडिया से, जैसे कि मेरा टाइटल है I am Indian, Indian mom in Saudi Arabia, so I belong to India. मैं I am proud to be an Indian. मैं इंडियन कंट्री से हूँ और इंडिया के कंट्री यूपी उत्तर प्रदेश आप लोगों ने सुना होगा, बहुत ही फेमस स्टेट है हमारा। नॉर्थ इंडिया के यूपी स्टेट से हूँ मैं और यूपी स्टेट में इलाहाबाद सिटी है, वर्ल्ड फेमस है और उधर सिटी से हूँ and I am proud of that. मैं अपने सिटी को बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, सभी करते हैं। और मेरी फैमिली मेरी फैमिली मेरे सबके जैसे हैं, मेरे पापा हैं, मम्मी हैं और मेरे सिबलिंग्स में मेरे हम तीन भाई बहन हैं। मेरी बड़ी बहन है, मुझसे बड़ी हैं, और फिर मैं हूँ, मैं सेकंड नंबर पे हूँ, और मेरा छोटा भाई है जो कि मुझसे काफ़ी छोटा है, हमसे काफ़ी छोटा है, और मेरा एक छोटा भाई है। सो हम लोग तीन लोग हैं। आ, मेरी बड़ी बहन है, फिर मैं हूँ, मेरा छोटा भाई है। और मेरे पेरेंट्स के बारे में मैं क्या कहूँ, मैंने कभी बोलना नहीं चाहा, मैंने बताना नहीं चाहा, और आप लोग हमेशा पूछते रहते हैं तो इसलिए मैं बताती हूँ कि मेरी मम्मी की डेथ हुई ट्वेंटी ईयर्स हो चुके हैं जब मैं जब मैं ट्वेल्थ में थी तब। और मेरे पापा की भी लास्ट ईयर एक साल हो गया उनकी डेथ हो गई है, तो मेरे पेरेंट्स नहीं हैं। और मेरी एजुकेशन मेरी एजुकेशन जो है वो आ, मैंने मास्टर्स किया है इंग्लिश लिटरेचर में। I am so sorry, मैंने मास्टर्स किया है इंग्लिश लिटरेचर में। और मेरे हस्बैंड के बारे में भी सबको <laughs> जानना है तो, और ये भी सबका क्वेश्चंस रहता है कि आप क्या जॉब करते हो, तो नहीं, मैं कोई जॉब नहीं करती हूँ। I am a house maker, मैं टिपिकल हाउस वाइफ हूँ। I am taking care of my house and my husband and my childrens, so I am completely house wife, मैं टोटल हाउस वाइफ हूँ and I am proud of that. House wife का भी काफ़ी काम होता है। और फिर दूसरे क्वेश्चंस हैं कि मेरे हस्बैंड क्या जॉब करते हैं, उनकी एजुकेशन क्या है। मेरे हस्बैंड एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और वो भी स्टेट लेवल पे अच्छी अच्छी खासी उनकी रैंकिंग भी आई थी, वो बहुत ही अच्छे थे, पढ़ने में भी टॉपर्स थे। तो अभी वो एक अच्छी यहाँ पे IT company में एक अच्छी जॉब वो करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और <laughs> मेरा मैं कब से Saudi Arabia में रहती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे काफ़ी टाइम हो गया Saudi Arabia में। मेरे पापा जो हैं वो Saudi Arabia आए थे 1982 में, ओ, हमारे हिसाब से तो काफ़ी दिन हो गए। तो 1982 में पापा मेरे यहाँ Saudi Arabia आए थे अल-खोबर सिटी में। अल-खोबर सिटी में उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दिनों जॉब भी की है और फिर जो है उन्होंने अपना बिज़नेस रन किया था आफ्टर टेन ईयर्स से, आफ्टर हाँ अराउंड टेन ईयर्स के बाद। और फिर हम लोग दमाम शिफ्ट हो गए थे और हम लोग फैमिली एज अ फैमिली हम लोग शिफ्टिंग हुई थी 1986 में। हम लोग फर्स्ट टाइम 1986 में Saudi Arabia अल-खोबर सिटी में आए थे। तो हम लोग अल-खोबर सिटी में भी काफ़ी रहे, इसीलिए मुझे अल-खोबर, तबूक से लेके मुझे काफ़ी चीज़ें, तुकबा और स्विकेट स्ट्रीट और अल-खोबर का भी मुझे बहुत ज़्यादा पता है क्योंकि काफ़ी बचपन हमारा वहाँ बीता है। स्विकेट स्ट्रीट में ही हम लोग सारी शॉपिंग किया करते थे उस वक्त, और उस वक्त एक छोटा सा मॉल था वहाँ पे स्विकेट स्ट्रीट में ही बीच में, और तो वहाँ पे हम लोग जाते थे शॉपिंग करने। एक सोनी का शोरूम हुआ करता था और एक वहाँ पे छोटा सा, मुझे याद नहीं आ रहा है उसका शॉपिंग सेंटर का नाम, उसी के घर उसी के पास हम लोग एक्चुअल में रहा करते थे, जो अब अल-खबर कॉर्निच हो गया है, तो वहीं पे ही हमारा घर हुआ करता था। वहाँ एक छोटा सा पैलेस था, पैलेस तो तोड़ दिया गया है, तो वहीं उसी के पास ही हम लोग का घर हुआ करता था। और मुझे याद नहीं आ रहा है उनका शॉपिंग सेंटर का नाम, बहुत दिन हो गए। और फिर आ, तो हम लोग को इस वजह से काफ़ी दिन हो गए Saudi Arabia में, तो मुझे बहुत ज़्यादा Saudi Arabia और हस्बैंड के साथ फिर मैं आ, शादी के बाद मैं Jeddah शिफ्ट हुई हूँ। तो जद फिर हस्बैंड के साथ मुझे 10 साल Jeddah में रहते हुए हो गया। फिर हम लोग एक साल के लिए ताइफ सिटी में भी गए थे, हस्बैंड का ट्रांसफ़र हुआ था ताइफ सिटी, तो एक साल उन्होंने ताइफ में भी काम किया, फिर हम लोग बैक टू Jeddah फिर आ गए थे। और फिर हम लोग अब इधर शिफ्ट हुए हैं Riyadh, हस्बैंड ने जॉब स्विच की है इस वजह से।
फिर दूसरी बात थी फादर क्या जॉब करते थे। मेरे फादर एक यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कंपनी उसमें मैनेजर थे और फिर काफ़ी दिनों बाद फिर उन्होंने अपना खुद का बिजनेस रनिंग किया था, तो माशाअल्लाह वो उसमें बहुत अच्छा था, हमारा सब कुछ अच्छा था। पर थोड़ा सा मम्मी के जाने के बाद से थोड़ा सा फैमिली हिल जाती है, क्योंकि सबको पता है कि माँ जो होती है वो माँ होती है घर के लिए। तो चलें छोड़ेंगे। और आ, फिर जो है चैनल आपने कैसे शुरू किया और किसी को मेरे ससुराल के बारे में भी जाना, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मदर इन लॉ हैं, फादर इन लॉ नहीं है। मदर इन लॉ मेरी बहुत अच्छी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी सास बहुत अच्छी हैं, क्योंकि सास जो है मेरी मेरे रिलेशन में आती है, मेरी मम्मा मम्मी के ही रिलेशन में आती हैं, तो इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मीन्स की इन लॉ साइड की भी फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है। आप चैनल रनिंग कर रही हो उसी से आप अंदाज़ लगा सकते हैं, अगर अच्छा नहीं होता परिवार तो शायद मैं इस फील्ड में ना आ पाती। तो सबका सपोर्ट है, इसी वजह से मैं ये कर रही हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह उधर भी सब कुछ अच्छा है, इंशाअल्लाह कभी हुआ तो मैं सबसे मिलाऊंगी भी, अगर हो सका सब मिलने चाहे तो। तो फिर है और चैनल की जर्नी, चैनल आपको कैसे, तो यहाँ यही था कि मीन्स कि घर में बैठे बैठे कुछ नहीं करने को था, तो मेरा वही होता था कि कुछ करना है कुछ करना है, और बच्चों के साथ हमेशा ये हो जाता कि बच्चों को ज़्यादा टाइम देना पड़ जाता था, मैं अपने अपनी लाइफ पे मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रही थी। तो मैंने यही सो तो मैंने हस्बैंड से वही करती रहती थी, तो हस्बैंड वही कहते थे कि अगर इस तरह का मुझे शौक़ होना शुरू हुआ कि आजकल सभी व्लॉगिंग कर रहे हैं, तो दूसरों की व्लॉगिंग देख देख के आपको एक क्रेज़ भी हो जाता है कि मैं भी क्यों नहीं करती हूँ। तो मैंने उनसे पूछा था तो उन्होंने भी परमिशन दी कि आप कर सकते हो। फिर यज़ान का टाइम थोड़ा सा वो हो गया, तो मैं थोड़ा सा ब्रेक करके मैंने फिर आफ्टर जब यज़ान की हो गई डिलीवरी के बाद, फिर मैं थोड़ा सा वो सिक्स मंथ का, का हो गया, तब मैंने इसका प्लान, मेरा चैनल का प्लान आई थिंक दो साल पहले से स्टार्ट था, तो पर ये थोड़ा सा प्रेगनेंसी उसी की वजह से मैंने टाल दिया। फिर जब मैं यज़ान थोड़ा सिक्स मंथ का हो गया तो मैंने फिर से सोचा कि नहीं मैं अब ये करती हूँ, इसमें टाइम बीतते चले जाएंगे, फिर आप किसी ना किसी चीज़ों में बिजी हो जाते हो, तो इस वजह से मोर देन टाइम वेस्ट करने से बेहतर है कि मैं अब इसको शुरू कर देती हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नाइन टू टेन मंथ हो गए चैनल रनिंग में, और अल्हम्दुलिल्लाह जब से इसको रनिंग किया तब से इसका रिव्यू बहुत अच्छा मिला मुझे। और मुझे ये अल्लाह ताला नहीं कहते हैं, गाइड करते हैं कि आपको किसी ना किसी तरीके से गाइड करते हैं कि नहीं, और शायद मेरे अच्छाई के लिए ये हुआ। मैं हमेशा बिलीव करती हूँ कि अल्लाह ताला के हर काम में मसलहत है, और अगर मेरी मर्ज़ी का हो तो अच्छा, अगर मेरी मर्ज़ी करना हो तो वो उससे भी अच्छा, क्योंकि उसमें अल्लाह ताला की मर्ज़ी होती है। तो हम मैं इसी चीज़ में हमेशा बिलीव करती हूँ और हमेशा इसी पॉजिटिव वाइब्स में रहती हूँ कि जो हो रहा है तो अच्छा, अगर नहीं हो रहा है तो भी अच्छा। तो इसी वजह से मेरे चैनल को भी अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में मेरे भी चैनल को अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला, आप सबका प्यार और आप सबका। तो उम्मीद करती हूँ कि आज मैंने मोस्टली आपके सबके आंसर्स दे दिए जो जो मुझसे मोस्टली पूछे गए थे, तो मैंने उन्हें शॉर्टलिस्ट कर लिया था, इसलिए मैंने लैपटॉप रखी हूँ ताकि मैं उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि आप जब बात करने लगते हो ना तो आप भूल जाते हो।
तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं सबको इस तरीके से बता दूं, और इस वजह से कि मेरे भाई बहन और मेरी आप किधर से बिलोंग करते हो। और फाइनली मेरा नेम क्या है, मैं तो इसको भूल ही गई बताना। तो मेरा नाम बुशरा है <laughs> और बहुत ही कॉमन नेम है, it's not a very unique name. तो चलें, ये मैं भूल जा रही थी, मैंने फिर से इसीलिए चेक किया, तो मेरा नाम बुशरा है। और चलें, आज के बाद आप लोग को पता चल गया कि मेरा नाम बुशरा है और बहुत यूनिक नेम नहीं है, पर काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे। पहले शुरू में तो मैं सबको बता दिया करती थी, फिर मैं बताते बताते थक गई, तो ये भी हो रहा था सबका कि आप इंट्रो अपना दे दो, तो मेरा भी वही लगा कि, कि सही है, मैं इंट्रो वीडियो अपना बना देती हूँ और सब इंट्रो वीडियो से चेक कर लेंगे, और कभी भी किसी को चेक करना हो तो उधर से जा करके पिक करके चेक कर सकते हैं। सो, उम्मीद करती हूँ सबके आंसर्स मिल गए, और इसके बाद तो प्लीज़ अब आप और क्वेश्चंस ना पूछना, और मैं जितना शेयर कर सकती हूँ मैं उतना ही शेयर करूँगी। और अभी मैं रिसेंटली Riyadh में रह रही हूँ। चलें ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़, take care, thank you, thank you so much for watching my channel and please supporting me always like this. Thank you, thank you so much.